नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel info academy पर। आज की वीडियो में हम जो आपको एप्लीकेशन का एक प्रारूप दिखाने वाले हैं, इस एप्लीकेशन के प्रारूप का स्पेसिमेन का विषय रहेगा अन्य पद के लिए आवेदन करने के लिए अनुमति लेने के लिए आप अपना प्रार्थना पत्र हिंदी में किस प्रकार से लिखेंगे। आज की वीडियो में हम जो आपको एक प्रारूप दिखा रहे हैं, इस प्रारूप को शुरू करते हैं और इस प्रारूप को आप कैसे लिखेंगे वो आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। चलिए आज का प्रारूप शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लिखेंगे सेवा में प्रशासनिक अधिकारी, रेल मंत्रालय, नई दिल्ली। विषय को आप इस प्रकार से लिखेंगे, सहायक के पद के लिए आवेदन करने के लिए अनुमति प्रदान करने बारे प्रार्थना। आदरणीय महोदय लिखते हुए आप अपना विवरण इस प्रकार से देंगे। प्रार्थना यह है कि मैं आपके कार्यालय में लिपिक के पद पर 2 अप्रैल 2015 से कार्यरत हूँ। अब रक्षा मंत्रालय में सीधी भर्ती के द्वारा सहायक के पद के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। मैं सहायक के पद के लिए जरूरी योग्यताएं पूर्ण करता हूं और सहायक के पद के लिए आवेदन करना चाहता हूं। कृपया मुझे सहायक के पद पर आवेदन करने की अनुमति प्रदान करते हुए anapatti praman patar जारी कर कृतार्थ करें। इसके साथ ही आपसे यह भी प्रार्थना है कि सहायक के पद के लिए मेरे आवेदन को उचित माध्यम से अग्रेषित करने की भी कृपया करें। मेरे, मेरा पूर्ण भरा हुआ आवेदन एवं जरूरी दस्तावेज व विज्ञापन की प्रति आपकी कार्यवाही हेतु साथ संलग्न है। धन्यवाद सहित लिखते हुए आप नीचे प्रार्थी लिखेंगे और जिस प्रार्थी की तरफ से यह आवेदन लिखा गया है उसका आप नाम लिखेंगे। जैसे मैंने एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ क ख ग लिखा है और उसका पद लिखा है लिपिक, रेल मंत्रालय, नई दिल्ली। दिनांक डालते हुए आप अपना आवेदन को पूर्ण करेंगे। इस प्रकार के नए-नए विषयों पर एप्लीकेशन के प्रारूप जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। धन्यवाद।